जो ये थाबित कर दे कि सार्स कोब 2 एक नया वाइरस है उन्होंने बताए कि हमारे शरीर में बहुत सारे वेक्टेरियल वाइरस रहते हैं उन्होंने बताए कि एक करोड लोगों में H1N1 का टेस्ट करा जाए तो उसमें से 10 से 13 लाक लोगों में H1N1 टेस्ट पोजिटिव आएगा तो हमारे देश में हर साल 1.5 लेक्स लोग निमोनिया से मरते हैं लेकिन आज सक आपको पता चला तो पिछले 6 महिने में भी 75,000 लोग निमोनिया से मर चुके हैं लेकिन उनकी गिंती भी पता नहीं कहां कहां कर दिये कुछ पता नहीं चला क्योंकि ICMR यानि Indian Council of Medical Research ने ये एक guideline जारी करी है कि अगर किसी आदमी की death होती है और उसका test किया जाता है चाए वो positive आए चाए negative आए मरने से पहले या मरने के बाद में अगर किसी को सांस रेने में दिक्कत है या किसी को hurt की problem है तो उसका corona का ही death बताई जाए ये guideline ICMR ने जारी क करी है आप उनकी site पर जाके देख सकते हैं तो बताईए अगर को यादी मरता है तो उसे सांस की दिक्कत ही होगी या उसे hurt की problem होगी क्योंकि जब heartbeat बंद होती है तम मरता है या सांस लेने में दिक्कत होती है तो आप सोचिए अगर को यादी मरेगा कोई आदमी किसी भी जि होगी है कि अगर कोई आदमी की death आप करोना से दिखाते हो तो उस hospital को या उस doctors को 40,000 डॉलर पर death मिलेंगे हाँ पर डॉक्टर को यह permission दिए कि आप किसी भी death को करोना दिखा सकते हैं और जो भी इससे दिखाएगा उसको 40,000 डॉलर जो है वो मिलेंगे डॉक्टर भी कर सकते हो कि इसकी करोना वाइरस से death हुई है और अगर नहीं हो तो अब करके देख लो पता लग जाएगा आपको क्यों इतनी मोते हो रही है क्यों नहीं हमारे देश में भी आस्तिक किसी की एटॉप्शी हुई है वहान में ये वायरस जनवरी में आया था वहान से 1175 किलोमेटर दूर जो है बीजिंग है लेकिन वह वहां से बीजिंग नहीं पहुँच पाया और वो इतने पूरे वर्ड में फैल गया और आज देखिए चाइना ने सब कूछ अपना मैनुफेक्ट्रिंग कर रही है चाइ वहां पर कोई रूल लई है कि आप मास्क लगाए या ना लगाए और कमाल की बात है कि वहां की जो पॉपलेशन वो 15-16 करोर है उसके बावजूदी वहां पर एक भी डेथ नहीं हुई है और एक और देश उन्होंने बताया तिंजानिया वहां पर तो अगर आप मास्क लग भारत के डॉक्टर जो है वो क्या पागल है उनको नहीं पता कुछ भी वो क्यून ही बोल रहे है या वो क्योई इसको मान रहे है तो इस सवाल के जवाब में डॉक्टर विशूप ने बताया कि महरास्टा में डॉक्टर निलेश पाटिल और पल्लवी पाटिल ये दोनों MBMS आपने मेरी लास्ट वीडियो में दिखा होगा कि इन्होंने महाराष्ट्रा के COVID सेंटर में तीन पेशिंट COVID-19 जो पॉजिटिव थे उनको इस थी डेस फ्लूड एड़ से ठीक कर दिया, उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव से नेगेटिव आ गई, आपको सुनके बड़ी हैरान होगी कि महाराष्ट्रा मेडिकल काउंसिल ने उनको कुछ दिन बाद एक नोटीज जारे किया और उन्हें कहा कि आज के बाद ऐसे मरीज ठीक नहीं करना, वरना तुम्हारे डिगरी कंसिल करती जाएगी और तुम प्रैक्टिस करने लाइक भी नहीं रहोगे, तो बताईए ऐसे में जब डॉक्टरों को ऐसे धंगा जाएगा, तो कौन डॉक्टर आगे आएगा, कौन बोलेगा और कौन इस तरह से इलाज करेगा, अब आप सोचना शुरू कर दिये दोस्तों, कि ये देश कहां जा रहा है, और कितनी बड़ी साज़ेश ही हो रही है, कि जो पने ये दावा किया, कि 27 जैनवरी 2020 को जो मैंने स्टेटमेंट दिये थे, उस स्टेटमेंट पर मैं आज भी कायम हूँ, लेकिन WHO रोज अपने स्टेटमेंट बजलता है, तब से लेकर आज तक रोज अगर आप देखोगे, तो उसके रोज नए स्टेटमेंट मिलेंगे, उ इतना बड़ा दावा इस वर्ड में अगर किसी ने किया है, तो वो डॉक्टर विश्रू प्राय चौधरी ने है, अगर हिम्मत है किसी में, तो ये साबित करके दिखाते हैं को कि वो गलत है, एक सवाल के जवाब में उनने कहा कि फैवी फ्लू जो मैडिसन है, वो 2014-50 में ज फैवी फ्लू बैन है, बस भारत ही एक ऐसा देश है, जो फैवी फ्लू कूप धढलने से बिख रही है, और इसके कितने साइड एफेक्ट्स हैं, यह हमने अपनी वीडियो में बता दी है, उनसे पूछा यह है कि आखिरे साजिश कोन कर रहा है, एक सवाल के जवाब में उन मारना चाहते हैं, डॉक्टर विश्रूप राचौधरी का यूट्यूब चैनल उड़ा दिया गया, डॉक्टर विश्रूप राचौधरी का फेस्बुक गायब कर दिया गया, डॉक्टर विश्रूप राचौधरी के अलावा जो भी लोग उनके बारे में, या जो भी से र संदेश लोग को देना चाहते हैं तो ड़क्टर विश्टू प्राइच ओधनी ने बोला कि मेरा संदेश इस देश के लोग को यह है कि आप करोना से मड़ डरिये करोना कुछ नहीं है सिर्फ एक भ्रम है और सिर्फ एक जाल है जो कि डर का माहल बनाने के लिए बिछाया गया ह NCR Current News को सबस्क्राइब करें और नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए दवाएं बेल आइकॉन